Hello friends, CKD stock market news channel के अंदर आप सभी का स्वागत करता हूं और आज मैं आपके सामने फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के म्यूचुअल फंड्स की बात करूंगा। करीब करीब पाँच छः म्यूचुअल फंड्स की बात करेंगे। ये वीडियो इंपॉर्टेंट किस लिए है? इंपॉर्टेंट मेरे मित्र इस वजह से है कि आज मैं आपके सामने भारत देश के अंदर जो सबसे पुरानी असेट मैनेजमेंट कंपनीज़ हैं, जी हाँ, भारत देश के अंदर जो सबसे पुरानी असेट मैनेजमेंट कंपनीज़ हैं उनके फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के म्यूचुअल फंड्स की बात करूंगा। इससे आपको क्या शिक्षा लेनी चाहिए? इससे आपको यहाँ पर यह शिक्षा मिलेगी कि देखेंगे कि फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में जितनी भी पुरानी एएमसीज हैं सबसे अच्छा रिटर्न किन्होंने बना के दिया है। साथ ही साथ आपको ये भी पता चलेगा कि भाई काफ़ी सारी एएमसीज हैं जिन्होंने अपने इंडेक्स को ही बीट नहीं किया। इसका क्या मतलब हुआ? इसका ये मतलब हुआ कि अगर आपको कुछ भी नहीं पता तो सिंपल सी बात है, सीधे सीधे इंडेक्स फंड्स पर आपको जंप करना चाहिए। हम यहाँ पर उन म्यूचुअल फंड्स की भी बात करेंगे जिन्होंने इंडेक्स को बीट किया है। तो चलिए यहाँ से बात करते हैं चल के। जो मैंने नेक्स्ट म्यूचुअल फंड आपके सामने रखा हुआ है इसका नाम है UTI flexi cap fund direct growth. जी हाँ, यूटीआई एक ऐसी असेट मैनेजमेंट कंपनी है जो भारत देश की सबसे पुरानी एएमसीज में से एक है। इसके अगर फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के म्यूचुअल फंड की बात करूं तो देखिए चौबीस हज़ार छः सौ चौरासी करोड़ का इसका असेट साइज है, पॉइंट एट सेवन परसेंट का छोटा सा एक्सपेंस रेशियो है, one point six nine percent का कैश होल्ड करके चल रहे हैं। Nifty five hundred total return index को ये बेंचमार्क की तरह फॉलो करते हैं। एक साल के अंदर निकलने की कोशिश करोगे दस परसेंट से ज़्यादा की अगर आपने यूनिट बेच दी, अगर ये दोनों चीज़ें एक साथ हो गई तो अलग से एक परसेंट का एग्जिट लोड भी आपसे आएगा। तो कोशिश करें कि जितना ज़्यादा टाइम हो सके उतना टाइम म्यूचुअल फंड्स के अंदर रहें, एटलीस्ट एक साल तो आपको गुजारना ही पड़ेगा। दस साल में बात करेंगे तो दो सौ निन्यानवे परसेंट का, दस साल में दो सौ निन्यानवे परसेंट का एब्सोल्यूट रिटर्न आया है। तीन महीने में कुछ भी रिटर्न नहीं दिया, बल्कि two point four zero percent negative return है। म्यूचुअल फंड्स भी नेगेटिव होते हैं, ये बात आपको जाननी चाहिए और समझनी भी चाहिए। छः महीने में पाँच परसेंट का एब्सोल्यूट है, एक साल में तेईस परसेंट का एब्सोल्यूट रिटर्न है, पाँच साल में पैसे को डबल नहीं किया, नाइन्टी फोर परसेंट का रिटर्न है। जितने भी फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के म्यूचुअल फंड्स होते हैं, जनरली फंड मैनेजर क्या करता है, लार्ज कैप कैटेगरी के जो शेयर्स होते हैं वहाँ पर पैसा आपका रहता है। तो इसी वजह से कहीं ना कहीं जो आपका रिटर्न होता है वो फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के अंदर भी रिटर्न कहीं ना कहीं एक लार्ज कैप कैटेगरी वाला ही रिटर्न आपको देखने को मिलता है। एलआईसी, अगर हम lic asset management company के बारे में बात करें तो आपको पता होना चाहिए एलआईसी भी बहुत पुरानी एएमसीज में से एक गिनी जाती है। अगर मैं इसकी फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के म्यूचुअल फंड की बात करूं तो देखिए नौ सौ उनतालीस करोड़ का इसका असेट साइज है, one point five six percent का बहुत बड़ा एक्सपेंस रेशियो है। तो डेफिनेटली आप ऐसी एएमसीज को अवॉइड कर सकते हैं। Two point three two percent का कैश होल्ड करके चल रहे हैं और एग्जिट लोड सेम है, बारह महीने के अंदर निकलने की कोशिश करोगे, बारह परसेंट से ज़्यादा के अगर आपने यूनिट बेच दी तो इस केस में एक परसेंट का अलग से एग्जिट लोड आएगा। दस साल में देखिए कोई भी रिटर्न कुछ खास इन्होंने बना के नहीं दिया, केवल दो सौ उनहत्तर परसेंट, पर फिर भी फिक्स्ड डिपॉजिट से बहुत अच्छा रिटर्न है। एक तीन महीने में देखिए one point seven one percent का पॉजिटिव रिटर्न है, छः महीने में इलेवन परसेंट का, एक साल में तैंतीस परसेंट का, तीन साल में अट्ठावन परसेंट का और पाँच साल में फाइनली इन्होंने पैसे को डबल कर दिया है।
देखिए, टॉरस एक ऐसी एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, ये भी भारत देश में बहुत पुरानी एएमसीज है, पर अगर इसके फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के म्यूचुअल फंड की बात करें तो तीन सौ चौंतीस करोड़ का बहुत छोटा सा इसका असेट साइज है। एक्सपेंस रेशियो के मामले में देखिए 2.60 परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है। तो डेफिनेटली आपको जिस वजह से भी आपने ये म्यूचुअल फंड खरीदे हैं इस तरीके के, तो देखिए दो दो ढाई ढाई परसेंट का आपको एक्सपेंस रेशियो का पेमेंट करना पड़ रहा है। इसका मतलब है आपको नाम से नहीं जाना चाहिए, आपको काम से भी जानना पड़ेगा किसी म्यूचुअल फंड को। इसीलिए बोलते हैं किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने से पहले कृपया करके एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से, अपने फ्रेंड से जरूर संपर्क कर लें और इसके बाद जो आपके पास म्यूचुअल फंड है उसके अदर कंपेटिटर के बारे में भी एक बार पता कर लें। जैसे फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के बारे में बात करें तो क्वांट का फ्लेक्सी कैप को रिव्यू चेक कर लो, कोटक के फ्लेक्सी कैप को रिव्यू चेक कर लो एक बार, आपको parag Parikh flexi cap category के म्यूचुअल फंड का रिव्यू देख लेना चाहिए। उसके बाद आपको ट्राई करना चाहिए कि देखते हैं कितनी कौन सी पुरानी एएमसीज है। सिर्फ एएमसी पुरानी है इस वजह से इन्वेस्टमेंट कर देंगे तो देखिए ढाई परसेंट का, ढाई परसेंट के आसपास का करीब आपको एक्सपेंस रेशियो का पेमेंट करना पड़ेगा, जो कि मैं समझता हूँ एक वाइज डिसीजन नहीं होगा। तीन सौ पैंसठ दिन के अंदर निकलने की कोशिश करोगे तो इस केस में एक परसेंट का अलग से एग्जिट लोड आएगा। दस साल में देखिए दो सौ बारह परसेंट का रिटर्न है, पाँच साल में पैसे को डबल नहीं किया, केवल अस्सी परसेंट का एब्सोल्यूट रिटर्न है। तीन महीने में हालांकि इन्होंने अच्छा रिटर्न दिया है four point six zero percent का, छः महीने में सोलह परसेंट का, एक साल में तैंतालीस परसेंट का रिटर्न इन्होंने बना के दिया है। जबकि बात अगर चल रही हो फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के म्यूचुअल फंड की, तो अभी जो पिछले तीन म्यूचुअल फंड की मैंने जो आपके सामने बात करी उन्होंने बेंचमार्क को बीट नहीं किया है, यानी कि जो फ्लेक्सी कैप कैटेगरी का जो बेंचमार्क है उसको बीट नहीं किया है। पर अभी जो मैं जिन म्यूचुअल फंड्स की बात कर रहा हूँ इन्होंने अपने बेंचमार्क को बीट किया है। Franklin India flexi cap fund की बात करेंगे तो इस म्यूचुअल फंड ने बहुत पुरानी एएमसीज में से ये भी एक असेट मैनेजमेंट कंपनी है, साथ ही साथ इसने अपने बेंचमार्क को भी बीट किया, यानी कि इसने रिटर्न भी अपने बेंचमार्क से ज़्यादा बना के दिया है। चौदह हज़ार सात सौ, चौदह हज़ार चार सौ सत्तर करोड़ का इसका असेट साइज है, बहुत बड़ा है। पॉइंट नाइन नाइन परसेंट का एक डिसेंट एक्सपेंस रेशियो भी मैं समझता हूँ। और निफ्टी 500 टोटल रिटर्न इंडेक्स को बेंचमार्क की तरह फॉलो करते हैं। एग्जिट लोड सेम है, एक साल के अंदर अगर निकलेंगे तो अलग से एक परसेंट का एग्जिट लोड भी आप पे लगेगा। दस साल में चार सौ अट्ठाईस परसेंट का एब्सोल्यूट रिटर्न इन्होंने बना के दिया है। तीन साल में देखिए पिचासी परसेंट का एब्सोल्यूट है, पाँच साल में एक सौ चालीस परसेंट का रिटर्न है, तीन महीने में five point four nine percent का एब्सोल्यूट रिटर्न है, छः महीने में उन्नीस परसेंट का, एक साल में पैंतालीस परसेंट का रिटर्न इन्होंने बना के दिया है। वहीं अगर मैं इसके नेट एसेट वैल्यू की बात करूंगा तो पंद्रह सौ छत्तीस रुपये का है। नेट एसेट वैल्यू ज़्यादा लग सकता है आपको, पर कई बार जब कोई म्यूचुअल फंड या कोई एएमसी आपको रिटर्न अच्छा दे रही होती है तो कुछ चीज़ें हम अवॉइड कर सकते हैं। जबकि बात चल रही है यहाँ पर भारत देश की सबसे पुरानी असेट मैनेजमेंट कंपनीज की, तो डेफिनेटली इसमें अभी जो मैं नेक्स्ट म्यूचुअल फंड का नाम लूँगा, भारत देश के अंदर बहुत पुरानी एएमसी है, पर जी हाँ इस म्यूचुअल फंड ने रिटर्न भी तगड़ा बना के दिया है और ना केवल रिटर्न दिया है बल्कि इसने ये भी ध्यान रखा है कि ये अपने बेंचमार्क से ज़्यादा रिटर्न निकाल के दे। तो डेफिनेटली इस म्यूचुअल फंड ने भी निफ्टी 500 बेंचमार्क से ऊपर रिटर्न बना के दिया है और ये चीज़ यहाँ पर भी रिफ्लेक्ट होती है। उनचास हज़ार छः सौ उनसठ करोड़ का इसका असेट साइज है, पॉइंट एट नाइन परसेंट का सबसे छोटा सा एक छोटा सा एक्सपेंस रेशियो ये चार्ज करके चल रहे हैं। सेवन पॉइंट एट नाइन परसेंट का ये कैश होल्ड करके चल रहे हैं। निफ्टी 500 टोटल रिटर्न इंडेक्स को ये बेंचमार्क की तरह फॉलो करते हैं। एग्जिट लोड की बात करेंगे।
एग्जिट लोड देखिए, एक साल के अंदर निकलने की कोशिश करोगे तो अलग से एक परसेंट का एग्जिट लोड आएगा। वहीं देखिए दस साल में चार सौ उन्नीस परसेंट का एब्सोल्यूट रिटर्न आया है। तीन साल में देखिए सिक्स पॉइंट तीन महीने में सिक्स पॉइंट सेवन नाइन परसेंट का एब्सोल्यूट रिटर्न है। छः महीने में बीस परसेंट का, एक साल में चवालीस परसेंट का, तीन साल में वन जीरो फाइव परसेंट का, एक सौ पाँच परसेंट का, तीन साल में यानी कि इन्होंने पैसे को डबल किया है। पाँच साल में बात करेंगे तो वन फोर्टी थ्री परसेंट का रिटर्न इन्होंने बना के दिया है। वहीं इसके अगर मैं एनएवी की बात करूंगा तो जी हाँ, इसका एनएवी भी बहुत ज़्यादा है, सत्रह सौ चालीस, सत्रह सौ चालीस रुपये का इसका एनएवी है और एक साल में सीएजीआर है चवालीस परसेंट का। तो देखिए आज मैंने आपके भारत देश के अंदर, भारत देश के अंदर जो सबसे पुरानी एसेट मैनेजमेंट कंपनीज थी उनके बारे में बात करी और साथ ही साथ आपको ये भी बताया कि कौन सी ऐसी दो एएमसीज हैं सबसे पुरानी जिन्होंने अपने बेंचमार्क से ऊपर रिटर्न बना के दिया है। आपको यहाँ से केवल दो शिक्षा लेनी चाहिए। एक शिक्षा ये कि ज़रूरी नहीं कि आपका म्यूचुअल फंड बेंचमार्क को भी बीट कर पाए। अगर आपको म्यूचुअल फंड की दुनिया में कुछ भी नहीं आता तो सिंपल सी बात है, आपको एक इंडेक्स फंड में इन्वेस्टमेंट कर देना चाहिए, क्योंकि इंडेक्स में इन्वेस्ट करने के बाद में डेफिनेटली फिर आपको शांति से सो जाना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर जैसे जैसे इंडेक्स ऊपर चलेगा वैसे वैसे आपका पैसा ऊपर बनेगा। क्योंकि कहते भी हैं भारत देश के अंदर कि आदमी हो या इंडेक्स, दोनों को ऊपर ही जाना है। चलिए यहीं से वीडियो को विराम देंगे। आपके दिमाग में कोई डाउट हो कमेंट कीजिएगा, पर्सनल बात करनी हो तो यूट्यूब के अबाउट सेक्शन में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर लिखा हुआ है। यहीं से विदा लेंगे। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम। बहुत बहुत धन्यवाद।